T20 WorldCup 2022 में क्रिकेट जगत की सबसे बड़ी राइवलरी का एक अध्याय तो खत्म हो चुका है, लेकिन अभी इसी वर्ल्ड कप में एक बार फिर से ग्रेटेस्ट राइवलरी का दूसरा रोमांच देखने को मिल सकता है। भारत और पाकिस्तान की करीबी टक्कर को फैंस ने भी काफी एंजॉय किया था, लेकिन अंत में भारतीय टीम के फैंस की खुशी दुगनी हुई थी, तो वहीं पाकिस्तान में मातम का माहौल बन गया था। लेकिन शायद कहानी यही नहीं समाप्त होती नजर आ रही है और इसी वर्ल्ड कप में एक बार फिर भारत और पाकिस्तान की भिड़ंत होती नजर आ सकती है। कब और कैसे इस वर्ल्ड कप में दूसरी बार देखने को मिल सकती है भारत-पाकिस्तान की जंग, जानने के लिए देखिए हमारा ये रिपोर्ट। दोस्तों, T20 Worldcup 2022 में भारत-पाकिस्तान का मुकाबला अब तक का इस टूर्नामेंट का सबसे रोमांचक मुकाबला साबित हुआ है, जहां दोनों तरफ के फैंस ने इस मुकाबले का भरपूर आनंद उठाया और आखिर तक इस मैच में एक्साइटमेंट दोनों ही तरफ बराबर बनी हुई थी। कभी भारत मुकाबले में आगे नजर आया तो कभी पाकिस्तान ने बराबरी की। इसके बाद एक समय तो मुकाबला पूरी तरीके से पाकिस्तान के नियंत्रण में चला गया, लेकिन फिर विराट कोहली के करिश्मे ने इंडियन टीम को एक ऐसी ऐतिहासिक और यादगार जीत दिलाई जिसे वर्षों तक याद रखा जाएगा। एक तरफ जहां टीम इंडिया ने मुकाबला जीतकर अपने कैंपेन का दमदार आगाज किया, वहीं पर पाकिस्तान के लिए यहां से वापसी के लिए अपने अगले मुकाबले जीतने जरूरी बन गए हैं। हालांकि बावजूद इसके ग्रुप मुकाबलों के बाद भी भारत और पाकिस्तान की भिड़ंत इसी वर्ल्ड कप में देखने को मिल सकती है। दरअसल आपको बता दें कि भारत और पाकिस्तान के ग्रुप में एक साउथ अफ्रीका तीसरी ऐसी टीम है जो सेमीफाइनल में पहुंचने की दावेदारी पेश करते हुए नजर आ सकती है, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से अफ्रीकी टीम का जिम्बाब्वे के खिलाफ एक जीता हुआ मुकाबला बारिश की भेंट चढ़ गया, जिसकी वजह से अब साउथ अफ्रीका की टीम के लिए सेमीफाइनल की रेस में बने रहने के लिए अपने सभी मुकाबले जीतने जरूरी बन गए हैं, क्योंकि अगर कहीं अंत में पेच फंसता है और फिर साउथ अफ्रीका के लिए सेमीफाइनल में पहुंचना मुश्किल बन जाएगा। अगर कहीं 30 अक्टूबर को भारत ने साउथ अफ्रीका को हरा दिया तो फिर पाकिस्तान के पास सीधे-सीधे सेमीफाइनल में पहुंचने की राह आसान हो जाएगी, लेकिन उसके लिए उन्हें साउथ अफ्रीका को हराने की जरूरत होगी। अगर पाकिस्तान की टीम ऐसा करने में सफल रही तो फिर इस ग्रुप में भारत और पाकिस्तान दोनों ही टीमें सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाएंगी और फिर इसी वर्ल्ड कप के फाइनल मुकाबले में भारत और पाकिस्तान की भिड़ंत क्रिकेट फैंस को एक बार फिर देखने को मिल सकती है। हालांकि इसके लिए दोनों ही टीमों को अपने अपने सेमीफाइनल मुकाबले जीतने की जरूरत होगी, लेकिन इसके आसार प्रबल हैं कि ये दोनों ही टीमें इस ग्रुप से सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करते नजर आ सकती हैं और कहीं सेमीफाइनल में नतीजा दोनों टीमों के हक में गया तो फिर साल 2007 वर्ल्ड कप फाइनल के बाद एक बार फिर भारत और पाकिस्तान T20 WorldCup के फाइनल में एक दूसरे से भिड़ते हुए नजर आ सकते हैं। और इस बार भी मेलबर्न का वही मैदान होगा जहां पर 13 नवंबर को दोनों चिर प्रतिद्वंदी टीमों के बीच इस टूर्नामेंट का फाइनल मुकाबला खेला जा सकता है। ऐसे में दोस्तों, आपको क्या लगता है, इस बार वर्ल्ड कप फाइनल भारत और पाकिस्तान के बीच हो सकता है या नहीं? हमें अपनी राय नीचे कमेंट में जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक जरूर करें।